तो डी ब्लॉक एलिमेंट्स की हम लोग प्रॉपर्टीज़ को स्टडी कर रहे थे। तो अभी तक हम लोगों ने कितनी प्रॉपर्टीज़ कंप्लीट कर ली है। सबसे पहला एटॉमिक साइज़, जिसमें हम लोगों ने लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन को पढ़ा था। पॉइंट नंबर टू में हमने आयनाइजेशन एनर्जी के बारे में पढ़ा है। Point number three melting point, boiling point वाला पार्ट पढ़ लिया है। आज हम लोग जो चौथी प्रॉपर्टी डी ब्लॉक एलिमेंट्स जो शो करते हैं उसके बारे में पढ़ेंगे। चौथी और पांचवी इसको मिक्स कर रहे हैं। सबसे पहला कि आखिर डी ब्लॉक के एलिमेंट्स इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स क्यों बनाते हैं, ये हो गई आपकी फोर्थ प्रॉपर्टी, ठीक है। अच्छा, और उसके अलावा आप लोगों के पास एक फिफ्थ प्रॉपर्टी जो पढ़ी जाएगी वो ये कि इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स के अलावा जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं ये लोग एलॉय क्यों बनाते हैं। तो एलॉय का फॉर्मेशन और इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स का फॉर्मेशन, ये हम लोगों का कैसा है, दो इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बहुत ही थियोरेटिकल बेस्ड है, ऐसा कोई इसमें भयानक सा लॉजिक नहीं लगाना है आपको, कोई ऐसा खतरनाक सा पीरियोडिक ट्रेंड आपको नहीं देखना है। सो ओवरऑल ये टॉपिक बहुत ही ईजी सा है, ठीक है, बहुत ही ईजी। अब इसके बाद हम लोग जो नेक्स्ट टॉपिक शुरू करेंगे वो ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा, डेंसिटी रहेगा और ऑक्सीडेशन स्टेट। डेंसिटी देखो मैं कब से बोलती आ रही हूँ, बट ऑब्वियसली मैं रैंडम लेने लगती हूँ चीज़ों को। डेंसिटी लेंगे, डेंसिटी के बाद हम लोग, अ, क्या कहते हैं आप लोगों का, अ, ऑक्सीडेशन स्टेट लेंगे, बिकॉज अगर ऑक्सीडेशन स्टेट वाला टॉपिक एक बार यदि शुरू होता है तो उसी ऑक्सीडेशन स्टेट से सारे टॉपिक्स लिंक्ड है, इंटरलिंक्ड है। सो देयरफॉर हम लोगों को पहले वो टॉपिक्स पढ़ लेते हैं जिनका आपके ऑक्सीडेशन स्टेट से कोई वास्ता नहीं है, और फिर वो टॉपिक्स पढ़ते हैं जो ऑक्सीडेशन स्टेट से लिंक्ड है। तो एक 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 करके खत्म हो जाएगा और फिर हम लोगों को केमिकल प्रॉपर्टीज़ की तरफ मूव करना है, जिनमें ये सारी चीज़ें इंक्लूडेड रहेंगी कि K two C R two O seven का स्ट्रक्चर, उसके वेरियस मेथड ऑफ प्रिपरेशन, उसकी फिजिकल मतलब प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, तो किसके साथ कैसा रिएक्ट करता है, बहुत सारी extra knowledge K two C R two O seven के बारे में। फिर ऐसे ही पोटेशियम परमैंगनेट के बारे में पढ़ेंगे। तो लास्ट ईयर तक आप लोगों के जो स्कूल की टेक्स्ट बुक्स होती थी उनमें भी K two C R two O seven और के एम एन ओ फोर होता था, बट इस साल नया सिलेबस आया, देखेंगे क्या है क्या नहीं है। और फिर बाद में हम लोगों के पास कुछ, अ, कंपाउंड्स रहेंगे, उन कंपाउंड्स के बारे में पढ़ेंगे, जैसे आयरन के कंपाउंड्स, कॉपर के कंपाउंड्स और सिल्वर के कंपाउंड्स और जिंक के कंपाउंड्स, कॉपर के कंपाउंड्स, इस तरीके से जो आपके फेमस डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी सबसे पहले तो तुम ये जानते हो कि एलॉय क्या होता है। हम लोग एलॉय के बारे में उतना प्रवचनबाजी नहीं करेंगे, बचपन में दसवीं कक्षा में भी पढ़ा है और अभी इला-, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में आपने जो सॉलिड स्टेट चैप्टर पढ़े हैं उसमें भी एलॉयज क्या होते हैं आपको पता है। इवन एक चैप्टर और था जो हम लोगों ने पढ़ा था, क्या नाम था उसका, अ, को याद नहीं आ रहा है मुझे, जिसमें हमने ये सब पढ़ा है कोलाइडल्स ट्रू सोल्यूशन सस्पेंशन क्या नाम था उसका सरफेस केमिस्ट्री राइट तो आपको कम से कम इतना तो पता है कि होमोजीनस और हेट्रोजीनस क्या होता है। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि आपका एलॉय क्या है। आप एलॉय में बहुत सारे मेटल्स को और बहुत सारे नॉन मेटल्स को आप आपस में क्या करते हो, मिक्स करते हो। ऐसा नहीं होता कि एलॉय से मेटल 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 के कॉम्बिनेशन से बनेगा, नॉन मेटल भी आ सकता है। जैसे स्टेनलेस स्टील है, उसमें आयरन तो होता ही है, बट कार्बन भी तो होता है, तो carbon is a non metal. So basically आप लोगों का जो एलॉय है वो एक मिक्सचर होता है। किस चीज़ का मिक्सचर होता है? आपके मेटल का, ठीक है, उसमें मेटल हो सकते हैं टू और मोर मेटल्स, ठीक है, या फिर टू और मोर नॉन मेटल्स, इस चीज़ का वो एलॉय मिक्सचर होता है। मैं एकदम एग्जैक्ट प्रॉपर डेफिनेशन नहीं लिखा रही हूँ। Point number two, whenever you mix any two things, अब उनके मिक्स होने का जो पैटर्न होता है वो होमोजीनस भी हो सकता है, वो हेट्रोजीनस भी हो सकता है। मतलब एक मेटल, मतलब एक पार्टिकल दूसरे पार्टिकल के साथ किस ऑर्डर में आ, मिक्स हो रहा है वो आपको पता होना चाहिए, कैसा उसमें फेज है उसका, वगैरह वगैरह। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ एलॉय की सबसे खास बात, एलॉय आप लोगों के होमोजीनस मिक्सचर होते हैं। क्या होते हैं ये? होमोजीनस मिक्सचर। और साथ ही साथ में जब आप इनको मिक्स कर लेते हो, इनसे एक जो नया सॉलिड बनता है, अगर उस सॉलिड को, अगर उस सॉलिड को मैं मेल्ट करूँ, अगर मैं उस सॉलिड को मेल्ट करूँ, तो मेल्ट करने के बाद we called it as a true solution. वैसे सोल्यूशन का मतलब ये नहीं होता कि कोई भी चीज़ अगर लिक्विड स्टेट में है, बट हम लोग एक्चुअल में एलॉयज़ को बनाते ही ये पहले मेल्ट करते हैं और फिर मेल्ट करके उनको बनाया जाता है। क्योंकि अगर आपके पास एक आयरन का टुकड़ा है, उस आयरन के टुकड़े से अगर आपको स्टेनलेस स्टील बनाना है, obviously copper mix, carbon mix करना पड़ेगा। तो कार्बन को इंजेक्शन में भरकर आपके आयरन के टुकड़े में आप इंजेक्शन तो लगाने वाले नहीं हो ना, आपको क्या करना पड़ेगा, आपको आयरन का जो टुकड़ा है उसको मेल्ट करना पड़ेगा, कार्बन जो है उसको मेल्ट करना पड़ेगा। मेल्ट करने के बाद दोनों के लिक्विड्स को आपस में क्या करना पड़ेगा, मिक्स करना पड़ेगा, तब जाके आप लोगों के दोनों मिक्स होंगे। और फिर मिक्स करने के बाद उन्हें ठंडा करेंगे, फिर उनसे जो एक नया सॉलिड बनेगा वो नया सॉलिड आप लोगों का क्या कहलाएगा, एलॉय कहलाएगा। तो ये ट्रू सोल्यूशन होता है। तुम्हें अगर वो सरफेस केमिस्ट्री इलेवेंथ स्टैंडर्ड की याद है तो तुम्हें पता होना चाहिए कि सरफेस केमिस्ट्री में हम लोग किसी भी सोल्यूशन को मोटा मोटी तीन तौर पे क्लासीफाई करते हैं, और नहीं भी तो नाइन्थ स्टैंडर्ड में देखो ये चीज़ होती है, स्टेट बोर्ड में नहीं थी बट सीबीएसई में ये चीज़ थी।
तो उसमें आप लोगों के जो सॉल्यूशंस होते हैं, उनको उनके अंदर में जो पार्टिकल्स है, उनके पार्टिकल्स के साइज़ के अकॉर्डिंग हम लोग क्लासीफाई करते हैं। ठीक है कि इस रेंज से इस रेंज तक का पार्टिकल रहा then you will call it as a true solution नहीं तो आप इसको सस्पेंशन कहोगे, आप इसको कोलाइडल कहोगे। अगर ये चीज़ें मेरे कहने पे अभी याद नहीं आ रही हैं तो नोट्स कॉपी खोलना, दो दिन लगेंगे सरफेस केमिस्ट्री पूरी रिवाइज करके रख लेना। ठीक है, छोटी सी होती है सरफेस केमिस्ट्री, है ना? जाओ भी थियोरेटिकल पोर्शन ज़्यादा होता है न्यूमेरिकल तो नाम मात्र ही है उसमें। तो उसको रिवाइज भी कर लेना रिविजन का रिविजन भी हो जाएगा और साथ ही साथ में तुम्हारा ये कंप्लीट भी हो जाएगा। तो देखो ट्रू सोल्यूशंस होते हैं तो ये जो दो पॉइंट है, आप लोगों को एक एलॉय के बारे में पता होने चाहिए। बिसाइड्स उसकी डेफिनेशन तो ये हो गया आप लोगों का एक पॉइंट अब हम लोगों को डी ब्लॉक एलिमेंट से क्या वास्ता? अब देखिए, जो आपके बहुत सारे डी ब्लॉक एलिमेंट्स हैं, ये D block elements alloy form करते हैं। अब मतलब large number of D large number of D block element forms alloy large number of D block elements form alloy ठीक है, अब आपके इतने सारे एलॉय बनाने का इनके पीछे रीजन क्या है, समझते हैं? मान लो आपके पास कभी भी कोई भी दो मेटल है, कोई भी दो नॉन मेटल है, क्या आप अपनी मर्ज़ी से उन दो मेटल्स या उन दो नॉन मेटल्स को मिक्स करके अपना एक इनोवेटिव एलॉय बना सकते हो क्या? नहीं। एलॉय बनाने की कुछ कंडीशंस होती हैं। अब वो कंडीशंस क्या है, पहले उस पर बातचीत कर लेते हैं। देखो, सब कहाँ लिखी है वो कंडीशन, यहाँ लिख लेते हैं। Condition for alloy, condition for mixing of metals, conditions for mixing of metals, ठीक है, टू फॉर्म एलॉय। एलॉय अगर आपको बनाना है और आप उसके लिए मेटल्स या फिर लेट्स से नॉन मेटल्स अगर आप मिक्स करना चाह रहे हो, ठीक है, तो ऐसे केस में उनकी कंडीशन क्या है? कंडीशन ये है कि मान लेते हैं ये आप लोगों का एक ओरिजिनल एटम है, ये आप लोगों का ओरिजिनल एटम है। इस एटम ए के साथ आप एक दूसरा एटम बी आप क्या करना चाह रहे हो, मिक्स करना चाह रहे हो, ताकि इन दोनों को मिक्स करके मैं एक एलॉय क्रिएट करूँ। अब आप लोगों के पास एक तीसरा एटम है, लेट्स से सी, आप उसको भी मिक्स करना चाह रहे हो ए के साथ, मतलब एक बार ए और सी को मिक्स करोगे, ठीक है, और एक बार आप ए और बी को मिक्स करोगे। तो अगर मैं ये कहूँ कि बताइए क्या ये ए और सी की मिक्सिंग पॉसिबल है और ए और बी की मिक्सिंग पॉसिबल है क्या, तो वो कौन सा फैक्टर है जो डिसाइड करेगा कि वो दो पर्टिकुलर मेटल या नॉन मेटल या मेटल या नॉन मेटल मिक्स होते हैं या मिक्स नहीं होते हैं, तो वो होता है साइज। ठीक है, यहाँ पे साइज वाला जो फैक्टर है, एटॉमिक साइज, ये एटॉमिक साइज आपका डिटरमाइन करेगा, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि एटॉमिक साइज आप लोगों का डिसाइड करेगा कि एलॉय की मिक्सिंग होगी कि एलॉय की मिक्सिंग नहीं होगी। ठीक है, जो आपका एलॉय मिक्स हो चुका है, मतलब मेटल्स जो मिक्स हो चुके हैं, एलॉय मिक्सिंग पॉसिबल है कि वो इम्पॉसिबल है। देखो रूल बहुत ही सिंपल और सोबर सा है।
आप जिन लोगों को मिक्स करना चाह रहे हो, ठीक है, आप जिन लोगों को मिक्स करना चाह रहे हो, उन मिक्स करने वाले लोगों के बीच में साइज का जो डिफरेंस है should not be more than 15% और should not be less than 15%। यानी कि अगर मैं ये कहूँ कि इस एटम ए का मैंने साइज अज्यूम किया है एक्स, ठीक है, एक्स कोई भी यूनिट हो सकती है, मतलब एक्स के पीछे कोई भी यूनिट आप ले लो, नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम वगैरह वगैरह वगैरह, उससे अभी मुझे कोई मतलब नहीं है। अगर उसका एटॉमिक साइज है एक्स, ठीक है, उसका क्या है आपका एटॉमिक साइज है एक्स, तो आप अगर उसको इस बी के साथ मिक्स कर रहे हो तो आपको मिक्स करते वक्त इस बात का, आपको मिक्स करते वक्त इस बात का पूर्णतः ख्याल रखना है, पूरी तरीके से ख्याल रखना है कि जो एटम बी आपके पास आए, ठीक है, जो एटम बी आपके पास आए वो एटम बी आप लोगों का क्या होना चाहिए, वो एटम बी आप लोगों का उसका साइज एक्स प्लस फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए, ठीक है। और या फिर अगर आप एक्स में, ए में सी मिक्स करना चाह रहे हो तो उसका जो साइज है वो एक्स माइनस फिफ्टीन परसेंट होना चाहिए, मतलब प्लस माइनस पंद्रह परसेंटेज की आपको एक रेंज लेकर चलनी है। अगर आपका एटम उस रेंज में लाई करता है तो वो पर्टिकुलर स्पीशीज बहुत ही आसानी से आपस में क्या हो जाएंगी, मिक्स हो जाएंगी और एलॉय फॉर्मेशन अलाउड है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे जो रेंज होगी वो रेंज आप लोगों की क्या होगी, प्लस माइनस पंद्रह परसेंट। इंग्लिश भाषा में लिख लेना स्टेटमेंट बना के, ताकि कल को अगर दो महीने बाद नोट्स कॉपी रिवाइज करो तो पता होना चाहिए कि मैं ये रेंज जो मैं प्लस माइनस पंद्रह परसेंट बोल रही हूँ ये किस चीज़ को कह रही हूँ, ये किस चीज़ की रेंज आपको बताई जा रही है। तो अगर ये रेंज में आप लोगों के एटम्स लाई करते हैं तो आप कहोगे कि हाँ यहाँ पे एलॉय फॉर्मेशन होता है। अब बात सवाल इस पे खड़ा होता है कि आखिर डी ब्लॉक के एलिमेंट्स इतने ज़्यादा एलॉय फॉर्मेशन क्यों करते हैं, क्यों डी ब्लॉक के एलिमेंट्स को इतना ज़्यादा एलॉय बनाने में इंटरेस्ट आता है। तो हमको जैसे कि पता है आप लोगों के जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं, इन एलिमेंट्स में पहले थ्री डी सीरीज की बात कर लेते हैं। स्कैंडियम से जैसे जैसे आप मैंगनीज की तरफ जाते हैं साइज गिरता है, ठीक है, बट साइज की गिरावट, जो एटॉमिक साइज डिक्रीज होता है, इसके अंदर जो गिरावट है ये इतनी ज़्यादा भी गिरावट नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलता। अच्छा, उसके अलावा फिर क्या होता है आपके पास आता है आयरन कोबाल्ट निकल, है ना। तो ये जो आयरन कोबाल्ट निकल है, ये आयरन कोबाल्ट निकल वाले लोग, इनका साइज तो ऑलमोस्ट सेम रहता है, ठीक है, इनका साइज तो ऑलमोस्ट सेम रहता है। अच्छा, फिर आता है आप लोगों का जिंक, ठीक है, फिर आता है आपका जिंक और कॉपर, साइज थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो बेसिकली बातचीत ये है कि जो डी ब्लॉक के एलिमेंट्स होते हैं, डी ब्लॉक एलिमेंट्स का जो साइज होता है वो क्वाइट सिमिलर है, ठीक है। डी ब्लॉक एलिमेंट्स के जो साइज होते हैं वो क्या होते हैं आप लोगों के, क्वाइट सिमिलर होते हैं किस चीज़ में, एटॉमिक साइज में। तो ऐसे केस में जब आप एक मेटल मतलब एक एलिमेंट के एटम को दूसरे वाले के साथ अगर आप मिक्स करते हो तो बहुत ही आसानी से कोई दूसरा वाला उसको क्या कर सकता है, सब्सटीट्यूट कर सकता है। क्या कर सकता है, उसको सब्सटीट्यूट कर देता है बहुत ही आसानी से, बहुत ही आसानी से क्या कर सकता है, सब्सटीट्यूट कर देता है, बराबर है। सब्सटीट्यूट, एक एटम आएगा उसको हटाएगा और उसकी जगह बैठ जाएगा। क्यों वो इतनी आसानी से उसको सब्सटीट्यूट कर पाया? क्योंकि साइज में आपको एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को वहाँ पे नहीं मिल रहा था। अगर बहुत बड़ा होता तो वो उसको सब्सटीट्यूट नहीं कर पाता, बहुत छोटा होता तो वो करता ही नहीं। तो साइज क्योंकि ऑलमोस्ट, क्योंकि साइज ऑलमोस्ट आप लोगों के क्या है, सेम है, सो देयरफॉर आप लोगों के साइज ऑलमोस्ट सेम है, सो देयरफॉर, देयरफॉर वो इजीली एक एटम दूसरे एटम को सब्सटीट्यूट कर देता है, और क्योंकि एक एटम दूसरे एटम को इजीली सब्सटीट्यूट कर जाता है तो यहाँ पे आप लोगों को क्या मिलते हैं, बहुत सारे प्रकार के एलॉय मिलते हैं। तो यानी कि अगर किसी ने, तो यानी कि अगर किसी ने कल को तुमको पूछा कि एलॉय जब बना, मिक्स जब आप करते हैं, मतलब जब एलॉयज को आप यूज बनाना चाहते हो तो आप कोई मर्जी से कोई भी मेटल्स वगैरह उठा के मिक्स कर दोगे क्या? कोई भी नॉन मेटल कोई भी नॉन मेटल उठा के मिक्स कर दोगे क्या? क्या कंडीशन, क्या कंडीशन क्या है? कंडीशन सिंपली ये रहेगी आपकी आपके साइज में इसमें प्लस माइनस पंद्रह परसेंट होना अच्छा पॉइंट नंबर टू, अच्छा पॉइंट नंबर टू में आपको क्या बोलना है? पॉइंट नंबर टू ये रखना है आपकी D block element, D block element alloy ज्यादा अलॉय क्यों बनाते हैं? बिकॉज बनाते बीच में जो एटॉमिक साइज जो एटॉमिक वो एटॉमिक साइज का जो जो वेरिएशन है वो ऑलमोस्ट कैसा है, सेम है। अब क्योंकि एटॉमिक साइज का जो वेरिएशन है, मतलब इनके बीच में जो डिफरेंस है वो इतना कम है कि एक मेटल को दूसरे मेटल एटम को सब्स्टिट्यूट करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। ठीक है, क्या नहीं लगता है, ज़्यादा वक्त नहीं लगता है। चलो आगे बढ़ते हैं फिर अभी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो तुमने बचपन में भी पढ़ी है कि आखिर एलॉय को बनाया क्यों जाता है, बताओ। Why we are making alloy, हम लोग एलॉय क्यों बना रहे हैं, रीज़न क्या है हम लोगों के एलॉय फॉर्मेशन का, क्या मतलब इच्छा क्या है तुम्हें एलॉय को बनाने की। तो देखो बेसिकली आयरन के बारे में जैसा कि आप जानते हैं कि आयरन महाशय जो होते हैं इनको आ, बहुत जल्दी रस्ट पकड़ जाता है, बराबर, बहुत जल्दी रस्ट पकड़ लेता है ये। तो ऐसे केस में आपका जो ये स्टेनलेस स्टील है जो कि आयरन से ही बना है, जो कि आयरन से ही बना है, लेकिन लेकिन होता कैसा है कि स्टेनलेस स्टील उतने जल्दी रस्ट नहीं पकड़ता, क्योंकि जब हम किसी भी चीज़ का एलॉय बना लेते हैं तो एलॉय बन जाने के बाद वो प्रॉपर्टीज अपने करस्पॉन्डिंग एलिमेंट की, कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट की क्या कर देता है, गायब कर देता है। अब उसके अंदर कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स की कोई भी प्रॉपर्टी नहीं रहती है। सो देयरफॉर आप लोगों का जो एलॉय है वो आपके कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट से एक बेटर ऑप्शन है, ठीक है, एक बेटर ऑप्शन। और एलॉय बनाया कैसे है, मैंने वही बोला कोई इंजेक्शन तो हमारे पास है नहीं कि इंजेक्शन लाए, ठूसा और एक एलिमेंट के अंदर दूसरा एलिमेंट हम लोगों ने क्या कर दिया, मिक्स कर दिया। हम लोग कैसे बनाते हैं एलॉय? हम लोगों को अगर एलॉय बनाना है, आप जिन दो या तीन मेटल नॉन मेटल को मिक्स करना चाहते हो या बनाना चाहते हो, आप सिंपली क्या करो, उनको मेल्ट करो। मेल्ट करने के बाद मिक्स कर दो। मिक्स कर दोगे तो क्या हो जाएगा, उन लोगों के बीच में वो एक दूसरे के एटम सब्सटीट्यूट हो जाएंगे कूल होने के बाद, और आप लोगों का एलॉय बन जाएगा। एलॉयज की प्रॉपर्टी क्या होती है कि जो आपका एलॉय बनेगा वो हार्ड होगा। क्यों हार्ड होगा बताओ? वो इसीलिए क्योंकि अब उसके अंदर किसी ऐसी चीज़ की प्रॉपर्टी आ गई है, ठीक है, जो कि आप लोगों के आ, क्या कहते हैं मेटल, ठीक है, जो आप लोगों के पर्टिकुलर पेरेंट एटम से अलग है। अच्छा, उसके अलावा अब कोई चीज़ अगर हार्ड हो जाएगी तो उनका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट वो भी कैसा हो जाएगा, हाई हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। कोई चीज़ हार्ड तो उसको मेल्ट करने के लिए आपको ज़्यादा टाइम लगेगा। So these are the various properties of alloy. बस पर्पस क्या है वो भी बताया है। सोल्यूशन एंड कोलोगेटिव प्रॉपर्टीज में एंड सरफेस केमिस्ट्री में आपने ये चीज़ पढ़ी है कि आप लोगों के पास, आप लोगों के पास जो एलॉयज होते हैं, आप लोगों के पास जो एलॉय होते हैं, उन एलॉय में अगर आप किसी भी मेटल को मिक्स कर देते हो मर्क्यूरी के साथ, तो आप लोगों का एक एलॉय लेट से बना, तो वो जो एलॉय आप लोगों का बनता है उस एलॉय को हम लोग स्पेसिफिकली नाम देते हैं, दैट नाम is known as amalgam, बराबर। वो आप लोगों का क्या कहलाता है, अमेलगम कहलाता है। अच्छा, अब there are various example of alloys, ठीक है। अगर जैसे किसी ने मान लेते पूछ लिया, वैसे तो बहुत ही बेसिक चीज़ है, छोटे स्टैंडर्ड में पढ़ा है आपने कि ब्रास किस चीज़ का एलॉय है, तो brass is an alloy of copper plus zinc, ठीक है। अगर किसी ने पूछ लिया कि ब्रोंज ये किस चीज़ का एलॉय है, so bronze is an alloy of copper plus tin, ठीक है। तो ये कुछ आपके बेसिक एग्जाम्पल हो गए। स्टेनलेस स्टील किसका एलॉय है, ये हो गया। तो एलॉयज के बारे में डी ब्लॉक एलिमेंट में ये हमारी कहानी थी कि आखिर डी ब्लॉक एलिमेंट एलॉय क्यों बनाते हैं, उसकी जानकारी हमने इकट्ठा की और तुम्हारे सामने रख दी। अब सेकेंड थिंग आता है इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स। तो देखो, पहले तो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स को समझते हैं कि इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स आखिर किस बला का नाम है। मान लेते हैं आप लोगों ने एटम्स को अरेंज करके रखा है। अभी तुम लोगों ने D block element sorry solid state तो पढ़ा ही है, तो एक बेसिक आइडिया तो आपको एटम्स के अरेंजमेंट का है। यानी कि इस तरीके से मान लेते हैं मैं एक two dimensional square close packing, ठीक है, बना रही हूँ। अच्छा, अभी ये इसी प्रकार है कि आपके घर में दो चार बॉल्स रखी हुई हैं, उन बॉल्स को आप इस तरीके से अरेंज कर रहे हैं। ये आपके घर में बॉल्स रखी हैं, आपने ये इस तरीके से अरेंज किया। ये अब होता क्या है कि जब हम बॉल्स को इस तरीके से अरेंज कर रहे हैं, मेरे एटम्स भले ही आपको देखने में सिमिलर साइज के ना लग रहे हो, बट वो लोग सिमिलर साइज के हैं और सब एक दूसरे को एक्सटर्नली टच कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जब हमने इस तरीके का अरेंजमेंट किया तो क्या इस अरेंजमेंट में आप लोगों की जो स्पेस है आपको कंप्लीटली ऑक्यूपाइड दिख रही है क्या? क्या आपको आपकी जगह पूरी ऑक्यूपाइड दिख रही है क्या? तो कोई भी बोलेगा नहीं, जगह पूरी ऑक्यूपाइड नहीं दिख रही है, because these are the regions where there is no atom, these are the regions where there are no atom. तो ये जो जगहें हैं जहाँ पे आप लोगों को किसी भी प्रकार का कोई एटम देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, जो खाली जगह है, पहले तो ये हमको पता है कि इन खाली जगहों को हम लोग क्या कहते हैं, वॉइड्स कहते हैं, बराबर। इन्हें क्या कहते हैं हम लोग, वॉइड्स कहते हैं, या फिर इन्हें कहा जाता है इंटरस्टिशियल साइट्स। इन्हें क्या कहा जाता है आप लोगों का, इंटरस्टिशियल साइट्स। तो ये जो वॉइड्स आप लोगों के एटम्स के बीच में है, अच्छा अब क्योंकि हम लोग स्पेसिफिकली आप लोगों के डी ब्लॉक एलिमेंट्स पढ़ रहे हैं, तो ये जो एटम्स यहाँ पे लिए जा रहे हैं ये आप लोगों के ट्रांजिशन मेटल एटम्स हैं, ठीक है, एस ब्लॉक वगैरह के नहीं है, ठीक है, आपके ट्रांजिशन मेटल एटम्स हैं। और जो ये वॉइड्स हैं, इन वॉइड्स में या फिर आप कह सकते हो इन इंटरस्टिशियल साइट्स पे, दोनों ही सेम चीज़ें हैं, या इन वॉइड्स में या फिर आप लोगों के इंटरस्टिशियल साइट्स में कोई फॉरेन एटम्स आके बैठ गए। फॉरेन एटम्स का मतलब अगर मान लेते हैं वो ट्रांजिशन मेटल कॉपर है, कॉपर है, कॉपर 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 के अलावा कोई दूसरा फॉरेन एटम अगर उस जगह पर जाके ऐसा सिचुएटेड हो जाए, ये ऐसा, ये ऐसा मान लेते जाके बैठ जाए, तो ये जो फॉरेन एटम, ये जो फॉरेन एटम आप लोगों के उस इंटरस्टिशियल कंपाउंड, मतलब जो ट्रांजिशन मेटल एटम का जो अरेंजमेंट था उसकी इंटरस्टिशियल जगह पे आके जो बैठा, बैठ जाने के बाद अब जो नया कंपाउंड तैयार हुआ इसको हम लोग कहते हैं इंटरस्टिशियल कंपाउंड। तो what do you mean by the term interstitial compounds? Interstitial compounds का मतलब होता है कि जब कोई नॉन मेटालिक एलिमेंट, जब कोई non metallic metal, metal atom यानी कि नॉन मेटालिक एटम जैसे कि hydrogen, boron, carbon, nitrogen, dot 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 etcetera interstitial site को जाके ऑक्यूपाई कर लेता है डी ब्लॉक एलिमेंट्स की, तो उस डी ब्लॉक एलिमेंट का और आप लोगों के इस फॉरेन एटम के कॉम्बिनेशन को हम लोग क्या कहते हैं, आप लोगों का इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स कहते हैं। मतलब what do you mean by the term IC? तो आईसी का मतलब ये होता है कि आप लोगों के पास एक अरे था डी ब्लॉक एलिमेंट्स का, और उस डी ब्लॉक एलिमेंट्स में जहां जहां पे भी इंटरस्टिशियल साइट्स थी उन इंटरस्टिशियल साइट्स को किसने ऑक्यूपाई कर लिया, आप लोगों के ये हाइड्रोजन, बोरॉन, कार्बन, ठीक है, एक्सेट्रा टाइप के नॉन मेटल के एटम ने ऑक्यूपाई कर लिया। तो वो जो एक कॉम्बिनेशन बना, that combination are termed as इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स या फिर आपके आईसी। अब होता ये है कि जो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स में वो जो एटम आके बैठा, द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो जो आपका एटम आके बैठा ग्रीन कलर का, उस ग्रीन कलर के एटम को हम ये कहेंगे कि वो इंटरस्टिशियल साइट पर क्या हो गया है, जाके ट्रैप हो गया है। वो जाके क्या हो गया है, ट्रैप हो गया है। इसका ये मतलब कतई नहीं होता कि वो फॉरेन एटम आप लोगों के आजू बाजू में जितने भी आपको ट्रांजिशन मेटल या फिर डी ब्लॉक मेटल एटम दिख रहे हैं उनके साथ उसने कोई बॉन्ड बनाया है। ध्यान से बात सुनेंगे, नो बॉन्ड फॉर्मेशन, ना तो उस नॉन मेटल और ना तो कोई ट्रांजिशन मेटल, उनके बीच में किसी भी प्रकार का कोई भी बॉन्ड फॉर्मेशन नहीं होता है, कोई बॉन्ड नहीं बनता, कोई बॉन्ड नहीं बनता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। नो बॉन्ड फॉर्मेशन अकर्स, कोई आयोनिक बॉन्ड नहीं है, कुछ नहीं है वहां पे, सिर्फ और सिर्फ वेंडर वॉल टाइप का एक अट्रैक्शन है जो कि एक स्पीशीज और दूसरी स्पीशीज के बीच में होता है। सिर्फ वो वहां पे जाके क्या हुआ है, उसने वो जगह को अकोमोडेट किया है उस छोटे से नॉन मेटेलिक एटम ने, ठीक है। बस वहां पे उनके बीच में किसी भी प्रकार का कोई भी क्या नहीं है, बॉन्ड स्टैब्लिश नहीं है। अच्छा, अब पॉइंट नंबर तीन, क्योंकि ना तो वहां पे कोई मेटालिक, मतलब ना तो वहां पे कोई आयोनिक बॉन्ड है, ना तो वहां पे कोई कोवैलेंट बॉन्ड है, तो यूजुअली ये जो आपके आईसी होते हैं, ये आईसी यानी कि इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स नेचर में नॉन स्टोक्योमेट्रिक होते हैं। इसको हम लोग समझते हैं डिटेल में, इसका मीनिंग ऐसे में समझ में नहीं आएगा लिख देने से, ठीक है। नॉन स्टोक्योमेट्रिक होते हैं और ना ही ये आप लोगों के आयोनिक होते हैं, ना ही कोवैलेंट। इसका मतलब क्या है, ये वर्ड जो मैंने लिखा है आ, आपका नॉन स्टोक्योमेट्रिक, देखो अगर मान लेते हैं कोई भी चीज अगर आपके पास let's example A B two लिखा है, ठीक है, या फिर मान लो A L C L three लिखा है, तो मैं A L C L three को मैं जानती हूँ ये कोवैलेंट कंपाउंड है, बट अगर मैं इसको स्प्लिट करूँ, इसको मैं अगर तोड़ूँ, तो इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, I can write it down as A L three positive and three times of C L negative, because in reality there exist a covalent bond in between that atoms और there may exist ionic bond between that atoms. But अगर मेरे पास कोई एक आईसी रहा, ठीक है, अगर मेरे पास कोई एक आयोनिक कंपाउंड है, मान लेते हैं मेरे पास एक आयोनिक कंपाउंड है, लेट्स इमेजिन टी आई सी, बहुत ही कॉमन आयोनिक कंपाउंड है। इस टी आई सी नामक आयोनिक कंपाउंड को आई कैन नॉट स्प्लिट, मैं ऐसा कुछ करूंगी टी आई की पावर एक्स पॉजिटिव, सी की power Y negative, so this is not possible, ये पॉसिबल ही नहीं। ये चीज़ तब पॉसिबल होती है जब उन दो कंसर्निंग एटम्स के बीच में किसी प्रकार का क्या होता है, फॉर्मूला बनता है, ठीक है, मतलब कोई बॉन्ड होता है तो जब बॉन्ड होता है तो फॉर्मूला बनता है। अब यहाँ पे कोई बॉन्ड ही नहीं है तो बेसिकली ये जो आपको लिख के दिया गया है ये भी कोई फॉर्मूला नहीं है, ठीक है, बराबर, ये भी कोई फॉर्मूला नहीं ही है। जैसे कॉपर सल्फेट वो एक फॉर्मूला है, सी ओ टू वो एक फॉर्मूला है, T I C is not a formula, T I C not a formula, ये कोई फॉर्मूला नहीं है, ये एक फॉर्मूला नहीं है। फिर ये क्या है, ये टी आई सी पे क्या है? अगर ये फॉर्मूला नहीं है तो ये क्या है? तो ये जो चीज़ें हैं ये बताती हैं रेफर कंपोजिशन, ये किस चीज़ को इंडिकेट करती हैं, उस इंटरस्टिशियल कंपाउंड के कंपोजिशन को। अब समझते हैं कंपोजिशन को रेफर करने का मतलब क्या होता है। सॉलिड स्टेट में आपने यूनिट सेल पढ़ा है, आप जानते हैं यूनिट सेल क्या होता है। अगर यूजुअली हम लोग यूनिट सेल को इस तरीके से इंडिकेट करते हैं, ये मेरा एक यूनिट सेल है, यूनिट सेल के कॉर्नर में क्या होते हैं, एटम सिचुएटेड होते हैं, और हर एटम आप लोगों का उस पर्टिकुलर यूनिट सेल में कितना कंट्रीब्यूट करता है बताओ, वन बाई एट। मतलब अगर ये एटम ए है तो अगर आप बोलोगे एक यूनिट सेल में आपको आठ आठ एटम दिख रहे हैं, तो तुम भी जानते हो कि आठ एटम्स नहीं होते हैं, हर एटम वन बाई एट ही होता है, क्योंकि उसका सिर्फ वन बाई एट हिस्सा उस यूनिट सेल के अंदर होता है, बाकी का उसका सेवन बाई एट हिस्सा किसी दूसरे यूनिट सेल्स के साथ शेयर्ड हो रहा होता है। तो इस तरीके से टोटल देखने में लगता है कि वहां पे आठ एटम्स हैं, बट रियलिटी एक एटम की रहती है वन बाई एट। तो इनडायरेक्टली यहाँ पे z की वैल्यू कितनी आती है, z की वैल्यू यहाँ पे आती है वन, यानी कि मैं ये लिख सकती हूँ number of atoms per unit cell आप लोगों के पास कितना है, मात्र एक है। या फिर आप ये कह सकते हो कि एक ए देखने में आपको लग रहा है कि एक एटम है, बट आठ एटम से आपको देखने में लगता है, बट इन रियलिटी टोटल वहां पे सिर्फ कितने एटम्स हैं, एक। ठीक है, तुमने कहा कि मैंने आधा एप्पल आज खाया, तुमने कहा कि मैंने आधा एप्पल कल खाया। मैं मानती हूँ कि तुमने टोटल एक एप्पल खाए, क्यों? अरे कल का आधा आज का आधा, तुम नहीं बोलोगे वो कल का दिन था वो आज का दिन था, आप दोनों को कंबाइन कैसे कर रहे हो? मैं बोलूंगी मैं तो कर रही हूँ, ये वही बात है। ठीक है, टोटल एटम्स आठ ही होते हैं, बट हर एटम का कंट्रीब्यूशन एक यूनिट सेल के अंदर से वन बाई एट होता है, तो टोटल आठ का कितना होगा, वन, तो एक एटम ही बना ना, one by eight, one by eight, one by eight, one by eight plus कर करके। अच्छा, अब बाजू में ऐसी एक यूनिट सेल और होगी, ऐसी आजू बाजू में एक यूनिट सेल और होगी। अब होता यह है कि हम लोगों का लेट से हाइड्रोजन, मान लेते हैं हाइड्रोजन यहाँ पे आके ट्रैप हो गया है, मान लेते हैं ये हाइड्रोजन यहाँ पे आके ट्रैप हो गया है, तो ये जो हाइड्रोजन है यहाँ पे आके ट्रैप हो गया है, अगर आपको लग रहा है कि ये हाइड्रोजन कंप्लीटली उन चार एटम्स के बीच में है, मतलब ये देखो ये आपको चार एटम्स दिख रहे हैं, ये वाला फेस देखना, ये वाला फेस देखना, अगर आपको ये लग रहा है कि ऐसा एक फेस आपके पास है, उस फेस के चार कॉर्नर्स में क्या लगे हुए हैं आपके पास, जस्ट इमेजिन, चार एटम्स ऐसे सिचुएटेड है, उसको बना लेते हैं।
ये देखो, ये ऐसे चार एटम्स आपको अगर ऐसा लग रहा है कि ये सिचुएटेड है तो उस सिचुएट मेरा ढंग से नहीं बना है, जाने दो बट अच्छा और मान लो यहाँ पे कहीं आपका हाइड्रोजन आके बता फंस गया है। अगर आपको ये लग रहा है कि ये आपका हाइड्रोजन कंप्लीटली उन चारों के बीच में है तो ऐसा नहीं है। वो चीज़ ऐसी है, अगर मैं इस चीज़ को इमेजिन करूँ तो ये आप लोगों का एक कागज़ है, आपका ग्रीन एटम आधा कागज़ के इस तरफ है और आधा कागज़ के उस तरफ है, ठीक है। यानी कि आपका जो ये ग्रीन आपको दिख रहा है ये सिर्फ हाफ है, ये सिर्फ हाफ है। तो मैं ये क्या कह सकती हूँ, अगर मैं क्या एग्जाम्पल कंसिडर करूँ कि ये मेरे पास जो आउटर एटम से वाइट कलर से जिनको मैंने शो किया है वो ए है, तो आपको देखने से लग रहा है कि आठ एटम से, बट हम तो जानते हैं ना इसकी जेड की वैल्यू वन है, तो ए वन आ जाएगा। अच्छा, अगर मैं पूछूं कि हाइड्रोजन जो मैंने लगाए वो कितने हैं, तुम्हें देखने से लग रहा है कि वहाँ पे एक हाइड्रोजन है, बट एक हाइड्रोजन नहीं है, वहाँ पे आधा ही हाइड्रोजन है, क्योंकि आधा हाइड्रोजन तो किसी और के साथ शेयर हुआ पड़ा है। तो ये इसका फॉर्मूला हुआ A H zero point five, जिसको मैं कुछ हद तक ऐसा भी लिख सकती हूँ A H one by two, और फिर इसको मैं ऐसा भी लिख सकती हूँ पूरी इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई करके ए टू एच। तो क्या ये कोई आयोनिक कंपाउंड है, क्या कोई ये कोवैलेंट कंपाउंड है? नहीं। तो ये ए टू एच क्या बता रहा है? ये ए टू एच ये बता रहा है कि आपके पास दो ए है, दो ए के यूनिट सेल है, और उन दो ए के यूनिट सेल ने एक एच को आपस में क्या करके रखा है, शेयर करके रखा है। एक एच को उन्होंने क्या करके रखा है, शेयर करके रखा है। अच्छा, अब किस तरीके से, सबसे पहला डाउट, किस तरीके से एलॉयज और किस तरीके से इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स एक दूसरे से डिफरेंट है। एक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, हमें इस टॉपिक को पढ़ने के बाद ऐसा लगता है कि how I C and alloys are different from each other, ठीक है, ये दोनों एक दूसरे से किस तरीके से अलग हैं। तो देखो, एलॉयज की सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी ये है कि एलॉय के अंदर में जो एटम्स रहते थे, मतलब जो पेरेंट मेटल एटम थे जिनको हमने मिक्स किया, तो एलॉय बन जाने के बाद उनकी प्रॉपर्टीज पूरी तरीके से गायब हो जाती थी, बराबर, एक नई प्रॉपर्टी क्रिएट हो जाती थी जिसका पेरेंट, जिसका पेरेंट एटम से कोई वास्ता नहीं था। लेकिन अब होता क्या है, आप लोगों के जो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स होते हैं, इन लोगों की वही सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, सीपी मतलब किसी केमिकल प्रॉपर्टीज होती हैं जो कि उनके पेरेंट मेटल की थी, जो कि उनके किसकी थी, पेरेंट मेटल की थी। थोड़ा बहुत डिफरेंस आ सकता है क्योंकि अब मतलब थोड़ा बहुत डिफरेंस फिजिकल प्रॉपर्टीज में आ सकता है, बट सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज रहती हैं, but slight difference in, slight difference in physical properties. Physical properties में थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा, but chemical properties almost same होती हैं। ये बहुत बड़ी बात है। लेकिन जब हम लोग एलॉय की बात करते हैं तो जो आपके एलॉयज होते हैं इन एलॉयज में don't have similar chemical properties. इनके पास इनके जो करस्पॉन्डिंग पेरेंट एटम है उनके साथ इनकी सिमिलर प्रॉपर्टीज मैच नहीं होती, इनके करस्पॉन्डिंग पेरेंट एटम के साथ मैच नहीं होती। ठीक है, similar chemical properties as the parent metal has. तो ये एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिससे हम लोग एक एलॉय को और आपके इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स को आपस में क्या कर सकते हैं, डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। अभी एलॉय तो हो गया खत्म, अब हम लोग ये जो पढ़ रहे हैं इंटरस्टिशियल कंपाउंड, इस इंटरस्टिशियल कंपाउंड से मैंने क्या कहा कि फिजिकल प्रॉपर्टीज में चेंज आता है। क्या आता है? फिजिकल प्रॉपर्टीज में चेंज आता है। यानी कि अगर आपके पास मान लेते हैं कोई manganese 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 कर करके कर करके एक आपके पास एक टू डी एक लंबा सा अरेंजमेंट था, उसके पास अभी कोई भी फॉरेन एटम उसकी जगह पे नहीं आया, बट आपने ये देखा कि अब उसकी जगह पे एक फॉरेन एटम आ चुका है, ठीक है, अब उसकी जगह पे कोई एक फॉरेन एटम आ चुका है, तो फॉरेन एटम के आने की वजह से कोई ना कोई प्रॉपर्टीज बदल जाएंगी, प्रॉपर्टीज में चेंज आएगा। तो जो चेंज अब प्रॉपर्टीज में आ रहा है वो कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज है? सबसे पहला आपकी जो फिजिकल प्रॉपर्टी है उसकी कंडक्टिविटी में कोई चेंज आता है क्या? तो देखो कंडक्टिविटी में किसी भी हाइड्रोजन, बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन के आने से कोई चेंज नहीं आता, ठीक है। कंडक्टिविटी जो वर्ड है ना, कंडक्टिविटी, मेटालिक कंडक्टिविटी, ठीक है, वो वैसी की वैसी ही रहती है। मेटालिक कंडक्टिविटी में कोई भी चेंज नहीं आता है, नो चेंज। अच्छा ठीक है, कोई बात नहीं। अच्छा उसके अलावा क्या यहाँ पे उसकी हार्डनेस में कोई चेंज आता है? बिल्कुल। अब आपके इंटरस्टिशियल जो कंपाउंड्स होते हैं वो इंटरस्टिशियल कंपाउंड की हार्डनेस बहुत ज़्यादा होती है एज कंपेयर जब वो इंटरस्टिशियल कंपाउंड नहीं थे। ऐसा क्यों? तुम खुद सोचो, हार्डनेस का मतलब क्या है? अ, जिसमें पार्टिकल्स एक दूसरे के बहुत क्लोज क्लोज है। तो जब इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स के पास, मतलब जब वो चीज़ प्योर मेटल थी, उसके बीच में कोई भी नया फॉरेन एटम नहीं था, तो एक स्पेस थी बराबर, जिसको हम वॉइड्स कहते हैं। अब उस वॉइड्स में आकर किसी ने रहना शुरू कर दिया, मतलब अब वहां पे जो, अ, खाली स्पेस है, एम्प्टी स्पेस, वो एम्प्टी स्पेस अब क्या हो गई है, डिक्रीज हो गई है, क्योंकि वहां पे कोई दूसरा एटम आके रह रहा है। और भले ही दूसरे एटम ने आपके प्योर मेटल के साथ ना तो कोई आयोनिक बॉन्ड बनाया है, ना तो कोई कोवैलेंट बॉन्ड बनाया है, बट कम से कम एक वैंडरवाल फोर्स तो है, तो कोई ना कोई तो फोर्स है, भले ही कमजोर सा सही।
जिसकी वजह से हार्डनेस बढ़ गई। और अगर हार्डनेस बढ़ जाती है तो जो melting point and boiling point होता है, ये मेल्टिंग पॉइंट एंड आपका जो बॉइलिंग पॉइंट है, ये भी क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। कोई चीज़ अगर हाई रहेगी हार्डनेस में तो उसको मेल्ट करने में, ठीक है, आपको ऑब्वियसली क्या होगा, आपको फ़र्क पड़ेगा। अच्छा, what about the term density? Density के साथ क्या होता है, तो आप देखो इसको समझते हैं, ये वाला थोड़ा सा एक ट्रिकी टॉपिक है जिसमें एक इंसान इसको इंक्रीज डिक्रीज कुछ भी मार सकता है, कुछ भी मतलब कुछ भी। पहले तो ये समझते हैं यहाँ पे हुआ क्या। Density equals to mass by volume, ये आपको पता है। डेंसिटी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी मास के, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगी वॉल्यूम के। ये that is, इसका मतलब ये है कि अगर आपने डेंसिटी बढ़ रही है, मतलब मास बढ़ रहा है तो डेंसिटी बढ़ती है, और अगर आपका डेंसिटी घटती है कब, अगर वॉल्यूम बढ़ता है, क्योंकि वॉल्यूम का और डेंसिटी का आपस में इनवर्स का रिलेशनशिप होता है। कैसा रिलेशनशिप होता है? इनवर्स का। क्या इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स में, मतलब इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स का क्या मास उसके करस्पॉन्डिंग पेरेंट मेटल से ज़्यादा होता है क्या? खुद सोच के देखो एक बार अपने दिमाग के अंदर, ठीक है, खुद सोच के देखो एक बार अपने दिमाग के अंदर, क्या इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स जो बने उनका मास उनके parent atom, parent pure metal से ज़्यादा है क्या? तुम बोलोगे कि ऑब्वियसली ज़्यादा है, क्योंकि पहले पेरेंट के पास सिर्फ प्योर मेटल था, manganese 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 manganese, लेकिन अब आपने जो इंटरस्टिशियल कंपाउंड बनाया, ठीक है, उस इंटरस्टिशियल कंपाउंड के पास कुछ फॉरेन एटम्स भी आके रह गए, है ना, वैकेंट स्पेसेस में आके रहने लगे। तो क्योंकि अब वो वैकेंट स्पेसेस में आने लगे हैं, सो देयरफॉर ऑब्वियस है कि मास तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, है ना, मास तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, भले ही कम बढ़े लेकिन कुछ तो बढ़ेगा, क्योंकि जिन इंटरस्टिशियल जगहों की आप बात कर रहे हो, इंटरस्टिशियल जगहें छोटी सी हैं, तो वहाँ पे रहने वाला एटम भी छोटू सा होगा। अगर एटम छोटू सा है तो उसका मोलर मास भी छोटा सा होगा या फिर एटॉमिक मास भी छोटू सा होगा। सो देयरफॉर ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं होगा, बट आपके इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स में आ, उनके प्योर मेटल एटम को प्योर स्टेट में अगर मैं उससे कंपेयर करूँ तो जो मास होता है उस मास में एक छोटू सा इंक्रीमेंट होता है। अब मास में क्योंकि छोटू सा इंक्रीमेंट हुआ तो जिसकी वजह से आप लोगों का जो डेंसिटी है उसमें भी छोटा सा इंक्रीज आता है। तो एक इंसान को ऐसा लग सकता है कि डेंसिटी बढ़ेगी क्योंकि मास बढ़ रहा है, लेकिन एक और फैक्टर है जो कि यहाँ पे गवर्न करता है, वो है वॉल्यूम। वॉल्यूम के साथ क्या होता है when you are talking about interstitial compounds? अब अपना छोटा सा भेजा खुद खुद सोचो, खुद खुद सोचो थोड़े से भेजे में अक्कल डालकर, आपके पास मान लेते हैं ये वॉइड है, ये एक एटम, ये मान लेते हैं मेरे पास दूसरा एटम और ये मान लेते हैं मेरे पास तीसरा एटम, और आपको ये बीच में वॉइड दिख रहा है, है ना, ये वॉइड दिख रहा है। इस वॉइड में, इस वॉइड का कोई ना कोई साइज होता है जो आपने सॉलिड स्टेट में पढ़ा है, हर वॉइड का एक साइज की रेंज होती है। अब आपने उस वॉइड से छोटा एटम डाला, क्या होगा? अगर आपने उस वॉइड से छोटा एटम डाला तो वो उस वॉइड के अंदर गिर जाएगा। अगर आपने एग्जैक्टली उतने ही साइज का एटम डाला, पहले तो आप उस साइज से बड़ा एटम डाल नहीं सकते, अगर आपने एग्जैक्टली उस वॉइड का जितना साइज है उतना ही बड़ा एक एटम आपने डाला, तो वो जो एटम है ना, वो एटम क्या होगा, आपके वो एक्स्ट्रा एटम, वो नॉन मेटल वाला एटम क्या करेगा, आपके डी ब्लॉक के एटम्स को क्या करेगा, आउटवर्ड पुश करेगा, खिसकेगा, मतलब अपने लिए थोड़ी सी स्पेस क्रिएट करेगा ना, तो जिसकी वजह से आपके स्ट्रक्चर में एक लिटिल बिट सा, एक लिटिल सा क्या होगा, एक्सपेंशन होगा। अब ये जो लिटिल सा एक्सपेंशन होता है, इसकी वजह से आपका वॉल्यूम क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। और वॉल्यूम अगर इंक्रीज हो गया तो डेंसिटी बोलो क्या हो गई होगी, डेंसिटी डिक्रीज हो गई होगी। तो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स के केस में वॉल्यूम वाला जो फैक्टर है वो डेंसिटी को घटाता है और मास वाला जो फैक्टर है वो आपकी डेंसिटी को बढ़ाता है। तो एक फैक्टर ये कहता है कि डेंसिटी बढ़ेगी और एक फैक्टर ये कहता है डेंसिटी घटेगी, but the dominating factor here is आपका वॉल्यूम। सो वॉल्यूम की इस जगह पे चलती है और क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम की चलती है, सो देयरफॉर इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स की जो डेंसिटी होती है वो कम होती है as compare to their parent atom. मतलब पेरेंट जिससे भी वो बने हैं उनके कंपेयर में इनकी डेंसिटीज क्या हो गई, कम हो गई। सो, क्योंकि इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स में याद रखना पेरेंट से सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज होती है, बट उनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं वो वेरी कर जाती हैं, बस और कुछ नहीं है। और एक चौथी फिजिकल प्रॉपर्टी के बारे में हम जान लेते हैं कि आपके जो ये इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स होते हैं ये केमिकली इनर्ट होता है। अब केमिकली का मतलब भी तुम जानते हो, इनर्ट इस वर्ड का भी मतलब जानते हो, तो दोनों वर्ड्स को अगर तुम कंबाइन कर दोगे तो कंबाइन कर देने से आपको ये पता चल जाएगा, ठीक है, कि आप लोगों के इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स में केमिकली इनर्ट का मतलब क्या है। चार ठोक प्रॉपर्टीज है, chemically inert, much harder, density उनकी क्या हो गई, उनके पेरेंट से कम हो गई, और मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट उनके उनके पेरेंट से क्या हो गया, बढ़ गया। So this was all about the interstitial compounds. और डी ब्लॉक के इंटरस्टिशियल कंपाउंड ज़्यादा क्वांटिटी में क्यों बनाते हैं, why D block elements are forming large number of interstitial compounds, because again the same concept, they have variable oxidation state first of all, and as well as as well as they have no large difference in size. अच्छा, और कुछ कॉमन इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स के एग्जाम्पल हैं जो आपको मुंह जबानी पता होने चाहिए, ताकि अगर कल को आप देखो तो आप आइडेंटिफाई कर सको कि अरे तुम तो कोई कोवैलेंट कंपाउंड भी नहीं हो और ना तो तुम कोई एक आयोनिक कंपाउंड हो, तुम तो एक इंटरस्टिशियल कंपाउंड हो। ठीक है, तो these are the few example of interstitial compounds. अच्छा, कहीं ऐसा लिख कर आ रहा है तो इसका मतलब भी वो इंटरस्टिशियल कंपाउंड है, कहीं ऐसा लिख कर आ रहा है इसका मतलब भी वो क्या है, इंटरस्टिशियल कंपाउंड है। ये चीज ऑब्वियसली कोई एक मॉलिक्यूलर फॉर्मूला नहीं हो सकता, ये सिर्फ उसकी कंपोजिशन को बताता है कि एक मेटल एटम के रिस्पेक्ट में आपका एक नॉन मेटल एटम और कितने लोगों के बीच में शेयर्ड हुआ है, बराबर है। ये नॉन स्टोकियोमेट्रिक होते हैं नेचर में, और आप यहाँ से इस तरीके की स्प्लिटिंग नहीं कर सकते कि जैसे A L C L three में जो स्प्लिटिंग कर रहे थे वो वाली स्प्लिटिंग वैलेंसी के बेसिस पे नहीं कर सकते, मतलब यहाँ पे वैलेंसी का कोई भी रूल नहीं चलेगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारे डी ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में। एक बार देख लेते हैं कि तुम्हारी जो बोर्ड्स की किताब है उसमें ये चीज़ है कि नहीं। अ, हम्म, अरे यार इसको तो जब भी ओपन करो ये तो एकदम फर्स्ट पेज से ही ओपन होती है, बाकी किसी किताबों में ऐसा नहीं है, यही इकलौती नमूनी है जिसको फर्स्ट पेज से ही ओपन होना है। केमिकल काइनेटिक्स दिख रहा है तो मुझको, हम्म, यहाँ पर, अच्छा ये आगे आ गए हम लोग, यहाँ कहीं इलेक्ट्रोलिसिस, ये तो पी ब्लॉक एलिमेंट चल रहा है, हम्म, ये रहा डी ब्लॉक एलिमेंट्स। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तो आपके सिलेबस में ही है, ये तो मैंने पहले दिन ही पढ़ा दिया था इंट्रोडक्शन के नाम पर, राइट। और उसके अलावा ये तो कॉपर और क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऐसा अजीबोगरीब क्यों होता है, ये तो इलेवेंथ में ही सिखा चुके हैं, और जिनको नहीं आता था उनको मैंने बोला भी था वीडियो मांगना, उन्होंने मांगा, मैंने दे भी दिया। अच्छा, उसके बाद ये जो नेक्स्ट प्रॉपर्टीज़ हैं, यहाँ पे ऑक्सीडेशन स्टेट मैंने नहीं पढ़ाया है अभी, ठीक है। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ में हम लोग साइज़ के बारे में बातचीत कर चुके हैं, बल्कि ग्राफ भी हम लोगों ने पढ़ लिया है, ठीक है। और उसके अलावा आयनाइजेशन एनर्जी पढ़ लिए हैं, मेटालिक कैरेक्टर तो लास्ट क्लास में ही पढ़ा है हम लोगों ने, मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट में। और मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ मैं पढ़ाऊंगी क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट अभी पढ़ाने की हूँ ना। वैसे तुम्हारी बुक में उतना कोई मैग्नेटिक प्रॉपर्टी में है ही नहीं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते आना चाहिए, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स काउंट करते आने चाहिए, फॉर्मूला याद होना चाहिए, बस बात खत्म। और दो मार्क का सवाल सीधा सीधा यहाँ से उठकर आ जाता है, ठीक है। तो इतना तो कुछ है ही नहीं कि जितना मेरे को टेंशन लेने की नीड पड़े कि हाय तुम्हारी मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज बची है। अच्छा, ऑक्सीडेशन कलर ऑक्सीडेशन स्टेट के बेसिस पे होगा।
ये colour wheel already coordination chemistry में सिखाई जा चुकी है। कैटालिटिक प्रॉपर्टीज भी ऑक्सीडेशन स्टेट के बेसिस पे होगी। अच्छा ये रहे देखो इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स, मतलब ये आप लोगों के बोर्ड्स की किताब में है। तो यहाँ पे लिखा है when a small atom like hydrogen, carbon और nitrogen are trapped in the interstitial space within the crystal lattice, the compounds are called interstitial compounds. तो यहाँ से एक क्वेश्चन तो यही क्रिएट हो गया बोर्ड्स के लिए कि what do you mean by the term interstitial compounds. और हमेशा वहाँ पे हाइड्रोजन, कार्बन, नाइट्रोजन नहीं रहेंगे, वहाँ पे सल्फाइड्स और ऑक्साइड्स भी हो सकते हैं। इस चीज़ को भी अपने नोट्स में लिख लोगे, ठीक है। इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स के डे टू डे लाइफ के एग्जाम्पल ध्यान से सुनना, इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स के डे टू डे लाइफ के एग्जाम्पल ये रहे, ये रहे, ठीक है। अच्छा, अब ये किसके हैं? अच्छा, यहाँ पे ध्यान देना, मैंने स्टेनलेस स्टील नहीं बोला है, यहाँ पे सिर्फ स्टील बोला है, ठीक है, यहाँ पे सिर्फ स्टील बोला है। और यहाँ पे कार्बन डालने का नीड क्या है कि कार्बन के रहने की वजह से मेलिबिलिटी, डक्टिलिटी आयरन की घट जाती है, ठीक है, और उसकी टेनेसिटी इंक्रीज हो जाती है। तो इस पर्टिकुलर पार्ट से आप लोगों को क्या क्रिएट किया जा सकता है, गिव रीजन कि why we are adding carbon for making steel और कास्ट आयरन, ठीक है। तो ये गिव रीजन है। इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स के कुछ प्रॉपर्टीज ही हैं, देख लेते हैं क्या क्या प्रॉपर्टीज ही है। जैसे मैंने तुम्हें बताया कि वो हार्ड हो जाते हैं एज कंपेयर टू, अच्छा तो ये हार्ड वाला तो है ही है, okay. Their chemical properties are similar to that of the parent atom. Similar word को आप ये भी लिख सकते हो, इनर्ट है। इनर्ट का मतलब दोनों में सेम चीज है वो। अच्छा, अगर कोई चीज हार्ड हो गई है तो ऑब्वियस है कि उसको मेल्ट करने में आपका जो उनका जो मेल्टिंग पॉइंट रहेगा वो हायर हो जाएगा। डेंसिटीज को देखो, यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन करके दिया कि डेंसिटी घटती है, इन्होंने डायरेक्टली लिख दिया कि डेंसिटी घटेगी, बट इसका एक्सप्लेनेशन अभी हम लोगों ने ऊपर डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, और उसके बाद बस ये लोग इतना बता रहे हैं कि इंटरस्टिशियल कंपाउंड्स कई बार होता क्या है, उनके बीच में जो एटम्स आके उनकी जगह को ऑक्यूपाई कर लेते हैं, उनकी ऑक्यूपेंसी की वजह से उनके कार्बाइड्स, कार्बाइड्स मतलब कार्बन अगर आया है और बोरॉइड्स मतलब अगर बोरॉन आया है तो वो डायमंड से भी हार्ड हो जाते हैं। So this is not a property, hard वाली प्रॉपर्टी तो ऑलरेडी हम ऊपर डिस्कस कर चुके हैं ना, this is just a illustration, ये एक एग्जाम्पल है। अच्छा, उसके अलावा कि अगर ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस चीज़ को मैंने नहीं बताया था कि अगर आपके पास कोई डी ब्लॉक एलिमेंट है, ठीक है, आपके पास एक डी ब्लॉक एलिमेंट है और उसके वॉइड्स में अगर आपने हाइड्रोजन को डाल दिया तो ऑब्वियसली वो हाइड्राइड्स होगा। वहां से जो आयोनिक कंपाउंड बनेगा वो आयोनिक कंपाउंड किसके जैसे यूज किया जाता है, रिड्यूसिंग एजेंट। तो कल को यहाँ से कोई भी एक एमसीक्यू क्रिएट करके दे सकता है कि आपके पास डी ब्लॉक एलिमेंट है, इस डी ब्लॉक एलिमेंट के वॉइड्स में, ठीक है, आप इनमें से कौन सा नॉन मेटल डालोगे ताकि जो नया इंटरस्टिशियल कंपाउंड बने वो एक रिड्यूसिंग एजेंट बने। तो याद रखेंगे किसको डालेंगे, हाइड्रोजन को डालेंगे ताकि वो एक क्या बने, रिड्यूसिंग एजेंट बने।
अच्छा फिर नेक्स्ट चीज़ ये है, ये तो एक जीके फैक्ट है, याद रख लिया तो अच्छा है, नहीं रखा तो क्या फ़र्क पड़ता है। आयरन कार्बाइड कार्बाइड का मतलब आयरन रहा होगा और उसके वॉइड में किसको डाला गया होगा? कार्बन को। तो आयरन और कार्बन के मिक्सचर से जो इंटरस्टिशियल कंपाउंड बना वो किसके काम आ रहा है? स्टील मैन्युफैक्चरिंग के काम आ रहा है। स्टेनलेस स्टील नहीं, स्टील, ध्यान से सुनना। और टंगस्टन आप लोगों के पास है डब्लू, उसमें आपने कार्बन डाला, उन दोनों के मिक्सचर से इंटरस्टिशियल कंपाउंड बना, वो किस काम में आ रहा है? For cutting tools, for cutting tools. तो ये प्रॉपर्टी भी आपके सिलेबस में है, मुझे लग नहीं रहा था। अच्छा, what is an alloy? Alloy is a homogeneous mixture of two or more metals और नॉन मेटल्स और मेटल एंड नॉन मेटल, बराबर। अच्छा, तो ये डेफिनेशन हो गई। Do atomic radii of transition element differ largely? No. Transition elements के जो एटम्स होते हैं उनके बीच में एटॉमिक साइज में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। अच्छा, और उसके अलावा यहाँ पे तुम्हें एलॉयज का क्लासिफिकेशन बताया गया है, पढ़ लेते हैं क्या क्लासिफिकेशन है। Percentage of iron is more, तो अच्छा अलॉयज मिक्सिंग टू दे। अच्छा देखो ये चीज़ क्या है, इसमें क्या बोल रहा है कि फेरस उन अलॉयज को कहा जाता है, ठीक है, have atoms of other elements distributed randomly in atoms of iron. मतलब अगर आयरन के 100 एटम्स हैं तो जो अदर एलिमेंट्स है, लेट्स से अदर एलिमेंट मान लो टंगस्टन है, तो टंगस्टन मान लेते हैं उसके कंपेयर में 3 या 6 होगा, और वो भी कोई फिक्स पैटर्न नहीं, कहीं पे कैसे भी पड़ा होगा, तो उसे हम लोग कहते हैं फेरस। और नॉन फेरस, सॉरी, इसे कहते हैं फेरस। और नॉन फेरस किसे कहेंगे कि अगर आपने एक ट्रांजिशन मेटल लिया है और आपने उसके साथ एक नॉन ट्रांजिशन मेटल वाले को मिक्स कर दिया, जैसे कि हमने अभी अभी डिस्कस किया था brass, brass is an alloy of copper and zinc, तो तुम्हें तो पता है कि कॉपर एक ट्रांजिशन मेटल है और जिंक आप लोगों का एक नॉन ट्रांजिशन मेटल है। क्यों है, इस चैप्टर के मैंने इंट्रोडक्शन में बताया है, ठीक है, इंट्रोडक्शन में बताया है। So therefore these are the two type. तो फेरस एंड नॉन फेरस, ये हम लोगों को एक एक्स्ट्रा जानकारी मिल गई है ना। अच्छा, अलॉयज के यूजेस, तो देखो इसमें मुझे नहीं लगता कि मुझको तुमको इसमें कुछ भी समझाने की नीड है, बट क्योंकि ये क्वेश्चन बोर्ड्स के रिस्पेक्ट से आ सकता है 1 या 2 मार्क्स के लिए, बोर्ड्स वालों को वैसे भी इस टाइप के क्वेश्चन देने में थोड़ा मजा आता है, जिसको हम लोग इग्नोर कर देते हैं, ठीक है, जिसको हम लोग इग्नोर कर देते हैं कि अरे ये तो यूजेज है, ये कौन पूछेगा, वो वही दे देते हैं। अच्छा, यहाँ से बस एक जीके फैक्ट और याद आ सकता है कि जैसे brass is an alloy of copper and zinc, bronze is an alloy of copper and tin, वैसे ही nichrome is an alloy of nickel and chromium. तुमने टेंथ में भी पढ़ा होगा nichrome wires, heating effect of electric current वहां पर है ना। अच्छा, कुपरा निकल, तो इसके नाम से ही समझ में आ रहा है it is an alloy of copper and nickel, ठीक है, किस काम में आता है वो आप पढ़ लेना, ठीक है। ब्रोंज ये तो ऑलरेडी बताया था, is an alloy of copper and tin.
ऊपर तो मैं बता ही चुकी हूँ, brass is an alloy of आप लोगों का कॉपर एंड विच जिंक। ये कॉपर और जिंक को मिक्स करोगे तो ये ब्रास वाला एलॉय है, बराबर। अच्छा, और टिटेनियम एलॉय विट्सन स्ट्रेस, अच्छा ये तुम तुम पढ़ लेना। फायर प्रूफ बल्क हेड्स, मतलब वो जो आपके आ, क्या रहते बेचारे जो सोल्जर्स होते हैं या फिर जो पुलिस वाले लोग होते हैं उनके लिए जो बनते हैं वो ये सब चीज़ों के। तो ये तो जी के फैक्ट्स है, तुम्हारे काम की चीज़ है, पढ़ लोगे, काम आ सकता है। सो इन दिस वे हम लोगों ने हमारी एक और प्रॉपर्टी ख़त्म की। कल हम जिस प्रॉपर्टी को पढ़ेंगे वो ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा, क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट अगर बीच में एक बार मैंने शुरू कर दिया तो फिर मैं उसको रोक नहीं सकती, ठीक है। हाँ, इसीलिए हम लोगों का जो पहला टॉपिक रहेगा वो ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा, ऑक्सीडेशन स्टेट, और उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक उसी में कंटिन्यू में स्टेबिलिटी ऑफ ऑक्सीडेशन स्टेट, जो खुद में एक अच्छा खासा लेंदी टॉपिक है। तो कल का टारगेट हमारा रहेगा oxidation state and its stability. अब तुम्हारी बुक में अलग से oxidation state and stability of oxidation state करके कोई दिया नहीं है topic, but we will study, उसको हम पढ़ेंगे क्योंकि ऑक्सीडेशन स्टेट एक अच्छा खासा टॉपिक है। आपको डायरेक्ट कलर और मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज दे दी गई हैं और कैटालिटिक प्रॉपर्टीज दे दी गई हैं, जो कि ऐसा है कि अगर मैं उसको रीड करके पढ़ाना चाहूँ तो, तो मैं वैसे ही पढ़ा दूँ, मेरे को तो दो दिन ना लगे चैप्टर खत्म करने में, बट पूरा एकदम उसको स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ताकि आपको आगे अगर वो चीज़ आए तो दिक्कत ना दे। अच्छा, अब एक बार देख लेते हैं तुम्हारी बुक में क्या क्या है। तुम्हारी बुक में के एम एन ओ फोर है और K two C R two O seven के बारे में है, ठीक है। और बाद में तो फिर मेटलर्जी शुरू हो गई है, तो मेटलर्जी तो ऑलरेडी हम लोगों ने पिछले साल ही ख़त्म कर ली है। मतलब आपके डी ब्लॉक एलिमेंट्स में बोर्ड्स की किताब में ज़्यादा कुछ भी नहीं है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। और मेटलर्जी तो देखो उन्होंने पूरी हटा ही डाली है ना, हमने तो मेटलर्जी बाप रे पूरी डिटेल में पढ़ी थी, एकदम खतरनाक, एक एक वर्ड, तो उन्होंने तो पूरी ही हटा दी है। एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के नाम पे तो पहले भी दो पन्ने हुआ करते थे और अब तो और भी कम होंगे। ये देखो कुछ भी नहीं है एफ ब्लॉक एलिमेंट के नाम पे। अच्छा, एफ ब्लॉक एलिमेंट्स की छोटू सा पैराग्राफ दिया है उनके ऑक्सीडेशन स्टेट का, उनके कलर का, उनके एक्टिनाइड कॉन्ट्रैक्शन का, बस यही सब दिया है, ज़्यादा कुछ डिटेल नहीं है यहाँ पर, ठीक है। तो अभी हमारा जो कल का टॉपिक है वो अगेन वो Periodic Trends रहेगा, oxidation states and stability of oxidation state, और उसके बाद में हम लोग magnetic properties, colour of the compound, ये सब में जाएंगे। और एक और प्रॉपर्टी है जो आपको सिलेबस में देनी चाहिए थी बट उसने दी नहीं है, वो है इलेक्ट्रोड पोटेंशियल। आपकी इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री जब आपके बुक में है तो आपको उसने ये वाली प्रॉपर्टी यहाँ इंक्लूड करके देनी चाहिए थी बोर्ड्स की किताब में, अब नहीं दी है, कोई बात नहीं, हम पढ़ लेंगे। जिनको इग्नोर करना है वो अपने बोर्ड्स के लेवल के लिए इग्नोर कर दें। मैं लिख दूंगी वहाँ पे ग्रुप में कि ये जेडबली वालों के लिए है और ये आपके बोर्ड्स का पार्ट नहीं है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, तो आप उसमें अपना इग्नोर कर देना उसको, ठीक है। चलो तो फिर इसको अभी ओवर करते हैं।